बोडी आफ दर्थ गर्ल जिसके मुँ में खूल था शरी में कोई कपड़ा नहीं था पैर दोनों राइट अंगल में मिला गया एक पाउ बैट के इस तरफ एक पाउ बैट के इस तरफ मिला गया चश्मे को कूटा गया जिसके वज़े से आखों से खूल निकल गया प्ला दब कर रख देती है ये खबर थी एक 31 साल की महिला डॉक्टर की जो कोलकाता के आरजिकर मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल में अपनी ट्रेनिंग कर रही थी हॉस्पिटल जैसे सुरक्षित माने जाने वाले जगह पर इस महिला डॉक्टर का मर्डर एंड रेप होना काफी च बलकि इससे कहीं ज्यादा खौफनाक केस था पोस्ट मॉर्टम रिपोर्ट में खुलासा हुआ कि उस डॉक्टर की हत्या गला घोट कर की गई थी इतनी ताकत से कि उनका थायरोइट काटिलेस तक तूट गया था इस हत्या के पहले डॉक्टर ने अपनी जान बचाने के लि नहीं था बलकि ये रेप के बाद किया गया एक खौफनाक हत्याकान था हॉस्पिटल के परिसर में इतनी बड़ी घटना हो जाती है और किसी को कानो कान खबर तक नहीं होती क्या उस रात कुछ ऐसा हुआ था जिसे जानकर आप गुस्से से बौखला जाओगे क्या वहां को कोलेज के शान्त माने जाने वाले परिसर में जब आपको सच का सामना होगा तो यकीन मानिये आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे गाइस बिफोर स्टार्टिंग डिस वीडियो लेट मी टेल यू कि मैं यहाँ पर उन फीमेल डॉक्टर को शृती नाम से रेफर करने वाला हूँ एंड ये उनका रियल नेम नहीं है सो, कनफ्यूज मत होना शृती एक जूनियर डॉक्टर जो कि कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल से अपनी डॉक्टर की ट्रेनिंग ले रही थी थी आठ अगस्त दो हजार चॉपीस को और दिन की तरह शृती अपनी नाइट शिफ्ट पर होती है और वह अपनी जॉब कर रही होती है तभी रात के ग्यारह बजे उन्हें अपनी मदर का फोन आता है जैसे कि हर दिन आता था क्योंकि पेरेंट्स को तो अपने बच्चों की चिंता हमेशा होती है शृती की मदर उनसे पूछती है कि क्या तुमने खाना खा लिया और तबियत वगएरा तो ठीक है तुमारी जिसके reply में शृती बोलती है कि उनकी तबियत एकदम ठीक है और वो बस अभी कुछ पेशेंट्स को देखने जा रही है जिसके बाद वो अपने कलीक्स के साथ बैट कर खाना खाएंगे अपनी मदर से बात करने के बाद शृती पेशेंट्स को देखने राउंड पर निकल जाती है सारे पेशेंट्स को देखने में और अपना काम खत्म करने में शृती को रात के दो बच जाते हैं जिसके बाद वो अपने कलीक्स के साथ जाकर हॉस्पिटल कैंटीन में ही बैठ जाती है जहां मिलकर ये लोग अपना खाना भी खाते हैं और साथ साथ थोड़ी बातें भी करते हैं खाना खाते खाते और बात करते हुए रात के तीन इन बच जाते हैं और इस वक्त शृती थोड़ी थकान सी फील कर रही होती है तो वो अपनी थकान दूर करने के लिए इस हॉस्पिटल के फोर्थ फ्लोर में बने सेमिनार हॉल में जा कर रेस्ट करने लगती है शुरुति के रेस्ट करते करते सुबह के साधे 7 बच जाते हैं पर वो तब भी इस सेमिनार हॉल से बाहर नहीं आती जो कि काफी ज्यादा अन्यूजुल था क्योंकि शुरुती कभी भी आधे एक घंटे से ज्यादा का ब्रेक नहीं लेती थी हॉस्पिटल का एक वरकर जो कि सुबह की शिफ्ट स्टार्ट होने से पहले हॉस्पिटल के सारे रूम्स को चेक कर रहा होता है और वो ऐसे ही सारे रूम्स को चेक करते हुए इस सेमिनार हॉल की तरफ आता है जैसे ही वो सेमिनार हॉल के बाहर आकर उसका गेट खोलता है उसकी आँखों के सामने होता है एक भयानक नजारा जिसे देखकर वो बहुत जोड से चीख पड़ता है इस वरकर की चीक सुनकर आस पास के लोग वहाँ एक कठा होने लगते हैं और देखते हैं कि सेमिनार हॉल के अंदर शृती की बाड़ी बिना कपड़ों के पड़ी हुई है और उसके बाड़ी पर कुछ बलड के निशान भी है यहाँ खड़े सब लोगों के लिए ये एक ट्रामा से कम नहीं था स्पेशली दूसरी फीमेल डॉक्टर्स एंड वककर्स के लिए क्योंकि उन्होंने अपनी आँखों के सामने ऐसा नजारा पहली बार देखा था वो भी हॉस्पिटल प्रेमिसेस के अंदर शृती की बॉड़ी को देखकर आस पास खड़े सारे लोग उसे एक स्ट्रेचर पर लेटते हैं और इमर्जनसी रूम में लेकर जाते हैं ताकि डॉक्टर्स उसकी कुछ हेल्प कर सके काफी देर तक डॉक्टर्स के स्ट्रगल करने के बाद भी एट दी एंड शृती कुछ घंटों के बाद अपना दम तोड़ देती है हॉस्पिटल में कुछ लोग थे जो कि इस मुर्डर एंड रेप केस को एक नॉर्मल केस जैसा दिखाने की कोशिश कर रहे थे जस्ट बिकॉज की वो इस हॉस्पिटल का नाम बचा सके बट जब पोस्ट मॉटम रिपोर्ट्स आती हैं तो सब दूद का दूद और पानी का पानी हो जाता है इन रिपोर्ट्स से साफ साफ पता चल जाता है कि शृती के साथ किसी ने जबरदस्ती गलत हरकत करने की कोशिश करी और जब वो इस इंसान से अपने आप को बचाने लगी तो उसने उसका गला खूट दिया इवन उसे बहुत बुरी तरीके से मारा भी और फिर उसका रेप भी किया यह सारे प्रूफ मिलने के बाद यह केस पुलिस को हैंड ओवर कर दिया जाता है एंड पुलिस वाले इस क्रिमनल को पकड़ने के लिए लग जाते हैं सबसे पहले पुलिस उस क्राइम सीन पर ही छानबीन करती है जहां यह सब हुआ था किस्मत से पुलिस वालों को वहाँ पर शृती के कुछ नेल्स एंड ब्लड सैंपल्स मिलते हैं और साथ ही एक ब्लू टूथ नेक पैंड ये केस शायद और भी जल्दी सॉल्व हो जाता अगर उस फ्लोर पर CCTV कैमरा होते तो बट किस्मती से इस सेमिनार रूम के अंदर या इसके आसपास कोई CCTV कैमरा नहीं थे लेकिन जिस रास्ते से इस फ्लोर पर एंटर करा जाता था वहाँ पर कुछ CCTV कैमरा थे पुलिस वाले इन CCTV कैमरा में सुबह के 3 बजे से 8 बजे के बीच की recording चेक करते हैं कि इतने टाइम के बीच कितने लोग इस फ्लोर पर आये और गए थे इन CCTV फुटेजेस को चेक करने के बाद ये पता चलता है कि टोटल 6 लोग इस फ्लोर पर आये और गए थे ये पता लगने के बाद पुलिस वाले एक-एक करके इन 6 लोगों को पूछ ताच के लिए बुलाते हैं कि वो लोग वहाँ पर उस टाइम क्या कर रहे थे और इन लोगों को इस बीच यहां कुछ भी अजीब दिखा कि नहीं इन लोगों से पूछ ताच के दौरान पुलिस वालों की ये ट्रिक काम भी आती है क्योंकि ये ब्लू टूथ ने एक बैंड इन 6 लोगों में से एक आदमी के फोन से कनेक्ट हो जाता है जिसका नाम था संजे रोय जो की एक सिविल वलेंटियर था सिविल वलेंटियर वो लोग होते हैं जो की पुलिस के अंडर काम करते हैं और उनकी हेल्प करते हैं छोटे मोटे कामों को मैनेज करने में लाइक आपने बहुत सारे फेस्टिवल्स अनौन्थराइस्ट पार्किंग या फीडभाड वाले एरिया में देखा होगा कि कुछ ब्लू कलर की यूनिफॉर्म्स पहन कर ऑफिसर्स खड़े रहते हैं जिनका काम होता है कि विदाउट एनी रीजन कहीं पर भी ज्यादा क्राउड एकठा न हो तो अब पुलिस वालों को अपना पहला कातिल मिल चुका था जिसके बाद वो संजय रोय से और गुस से पेश आने लगते हैं बट संजय पुलिस वालों की किसी बात का भी जवाब नहीं दे रहा होता क्योंकि वो काफी ज्यादा नशे की हालत में था इस बीच पुलिस वाले संजय का फोन भी चेक करते हैं जिसमें उन्हें भर-भर के पॉर्णोग्राफिक कंटेंट मिलता है, जिससे उनका शक यकीन में बदल चुका था, कि संजय ही शुरुती के मर्डर का में कलप्रीट है, इसके बाद पुलिस वाले संजय रॉय को और ज्यादा डराने लगते हैं, एंड फाइनली वो डर कर अप पुलिस वाले उसका सैंपल कलेक्ट कर लेते हैं, थोड़ी और तलाशी लेने पर पुलिस वालों को संजय के घर के बाहर कुछ कपड़े सूखते हुए दिखते हैं, और ये वही कपड़े थे जो कि उस दिन संजय ने पहने थे, क्योंकि ये सब CCTV कैमरा में कैप्चर हो गया तो क्या, वो ये सब बस इसलिए कर रहा था ताकि उसे कम सजा मिले, just because वो उस वक्त नशे में था, बाद में जब पुलिस वाले उस शूपर लगे बलड सैंपल को चेक करवाते हैं, तो वो भी शृती के बलड से मैच हो जाता है, which was a solid proof against him in सारी reports and details को एक साथ combine करके पुलि संजय अक्सर उस हॉस्पिटल में night shift किया करता था, तो उसे यहां की काफी अच्छी knowledge भी थी, कि कहां पर camera है और कहां पर नहीं, तो वो आराम से इस हॉस्पिटल के fourth floor पर जाकर बैठ जाता है, क्योंकि वो नहीं चाता था कि कोई उसे ज्यादा नशे की हालत में देखे, व जो की rest करने seminar hall में जा रही थी, शृती को अकेला देखकर संजय के इरादे बिगणने लगते हैं, वो पहले काफी देर तक इस floor के चक्कर लगाने लगता है, ये confirm करने के लिए कि कोई यहां पर ज्यादा आ तो नहीं रहा, जब उसे लगता है कि हां उसका रास्ता साफ है, तो वो चार बजे seminar hall के अंदर enter करता है और फिर वहां से 4.45 पर बाहर आता है, इन 45 minutes तक शृती के साथ इस आदमी ने क्या-क्या किया होगा और वो कितने pen से गुजरी होगी, ये सोच कर ही किसी का भी दिल सहम जाएगा, इस कातिल इनसान के साथ क्या होना चाहिए आप कॉमेंट में जरूर बताना और इस केस रिलेटेड जानकारी देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, थैंक्यू